एक से एक प्रेवर कभी कभी जा रहा है वहना हमें से एक सदू एक सचार और इस समय में गया था अपोलो होस्पीटल वहां पे डॉक्टर ने दवा दिया वह हेवरीमां आधर आधे कैसे हैं आप लोग पीछली व्लोक में आप लोगों ने देखा होगा है कि हम काफी जादे लेट हो गए थे बस के लिए पर बस मिल गया था और बस में बहुत ज्यादे मस्ति किये थे तो आज लेट नहीं हुआ है पर आज मेरा तविद बहुत ज़्या में नहीं बैठने दिया जाएगा और आपको पता इतना जाद है मुझे दर्द है ना कि मैं असे जब अपना फोन उठाया तो काफे जादे दर्द हो रहा है हाथ में तो इसलिए अपने पैर से ऐसे लगा कर रोक दिया हूँ आपको पता पर आज दी हमेशा उठी जाती है इस और यह देख सकते हैं वहीं सिर्फ इतना ही खा पाया हूँ इतना छोड़ दिया वहीं खाया नहीं जा रहा है और काफी जाते तर्दे काफी जाते पर क्लास के लिए अपस आने हमाली है लगवगा और पास दस मिनिट होगा तो जल्दी से इसको रटते हैं और पान गोनी ल ए इसको जाते है का जाते हैं वहीं जाल जाते हैं जाते हैं कि लिए इसके दो कि पूह इसा और को आ. आज पूरा दो दिन हो गया और जब मैं ब्लोग एडिट किया था ना सुबर जब जा रहा था कॉलिज उसके बाद कहीं ब्लोग है लगभग दो दिन हो गया और उतने दिन से मैं फिग अपना वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि जब मैं लास्ट में एक बार वीडियो थोड़ा से बना था जम्हें कॉल्स आय तो जला घा और उसके बाद से अभी वीडियो बना रहा हूं अभी रात के बज़र हम गया आपनों और इतना खाना मतलब इतना भी मुझसे नहीं खा जा रहा है और पूरा मतलब ऐसे बैठा नहीं जा रहा है जैसे लग रहा है पुरा स्रीव टूट रहा है और फिर लेटने का मन कर रहा है फीवर दो दिन से लगवग एक सदू फीवर पूरा 102 और 103 एकसो दू भी फीवर नहीं आ रहा था रात वर में यानि डेढ़ दिन डेढ़ दिन 102 और 104 के बीच में फीवर रहा है और इस समय भी 102 या फिर 102 ही फीवर होगा 101 बहुत कम फीवर रह रहा है 101 पे फीवर कभी-कभी जा रहा है वहना हमें से 102-104 और इस समय गया था अपोलो हस्पीटल वहां पे डॉक्टर ने दवा दिया बोले कि सही हो जाएगा और टेस्ट लिखवाए है अब टेस्ट के रिप को दो दिन हो गया मैं खाना में ने खाया हूं सिफ हां इस समय ये खा रहा हो बना कल रात को या पर सव रात को कि रहा ता डौले 60-50 एमजी भी कामने कर रहा है पर एक समय के लिए थोड़ा से फीवर उतरा था तो उस समय में खाया था तीन पराठा बस उतना हुआ घ्ञा वास मैं अभी तक खाना ने खापाया हूं आज भी दिन में खाना ने खापाया है तो पता लगेगा शुबर आएगा लेब वाला तो पता लगेगा क्या क्या हुआ है साम को रिपोर्ट देगा तो ठीक है तो अब भी मैं इस समय दो दिन बाद में वीडियो मनाने के लाइब हुआ हूँ क्योंकि मेरा सर बहुत तेस भारी है और फिर मुझे ऐसे ऊठके बैठा ली जा रहा है और खाना तो खाया नहीं जा रहा है पानी पी रहा हूं तो मीठा पानी जैसे नीबू का पानी हो इतना ही और अभी चब होगा आज के बूदात में इतना रहेंगे और दोस्तों आप जो कल की ब्लोग बनेंगी और कल श्के ऐसक दूद करेंगा कि रीपोर्ट के बाद क्या आया था रीपोर्ट में ठीक है दोस्तों तो आज की क्ल जो माई कल जो मैंई कॉले जाने दिन तो आभी मैं उस ब्लोग की इंड करता हूँ अपने इस लुक के साथ तो ठीके दोस्तों मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए राद ही राद है जैसरी राव